सुनाओ waaree energies अब देखिए 2883 पर क्लोजिंग हुई है एंड यहाँ पर Q2 के नंबर्स के बाद ना मार्केट का रिएक्शन जो है वो नेगेटिव ही रहा है। अगर आप देखेंगे जो क्लोजिंग हुई है वो हाईएस्ट साइड नहीं हुई है एंड इवन यहाँ पर जो है ना ग्लोबल प्रेशर यहाँ पर आ चुका है मार्केट के अंदर। क्या है यहाँ पर 2000 की लेवल अब आने वाले हैं या फिर 4000 की तरफ हम मुड़ने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर ना समझना बहुत जरूरी है, मार्केट अब क्रिटिकल जोन में आ चुका है एंड यहाँ से अब यहाँ पर बियर मार्केट जो है वो शुरुआत होनी है। तो ऐसे में क्या ये भी परफॉर्म करने वाला है बियर मार्केट में। सो देखिए मैं आपके सामने Q2 के नंबर्स की बात करी है, नंबर्स पर मैंने आपसे यही कहा कि अगर 3010 के ऊपर की क्लोजिंग हमें देखने को मिल जाती है तो ये काफी पॉजिटिव होगा। अभी 3010 का यहाँ पर ना इतना इंपॉर्टेंस क्यों था, ये हायर साइड से जब स्टॉक टूटा तो यहाँ पर इसने सपोर्ट लिया लमसम लमसम सत्ताईस सौ दस रुपए के आसपास, जो कि मैं ऑलरेडी आपके सामने मेंशन कर दिया था, ठीक है। यहाँ पर रेंज है सत्ताईस सौ दस एंड छब्बीस सौ बीस रुपए की, ये रेंज नहीं टूटनी चाहिए, इसके बाहर नहीं निकलना चाहिए, ठीक है ना। अदरवाइज यहाँ पर ना काफी बड़ी गिरावट यहाँ पर हो सकती है, ये ध्यान रखिए, क्योंकि इन्वर्टेड डब्ल्यू यहाँ पर पैटर्न बन जाएगा। ये सिर्फ मैं आपके सामने बता रहा हूँ टेक्निकल बेसिस पर। फंडामेंटल बेसिस पर अगर आप बात करेंगे स्टॉक की तो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि इसका भाव जो है ना वो कुछ और ही होना चाहिए था, बट यहाँ पर मार्केट की कंडीशन देखते हुए कोई भी आउट परफॉर्म करके नहीं दिखा सकता, चाहे आप कितना भी कुछ कर लीजिए। अभी अगर आप देखेंगे तो ये मैंने आपके सामने जो 3010 का लेवल बताया वो इसलिए बताया था क्योंकि अगर आप देखेंगे जब यहाँ पर गिरावट सत्ताईस सौ के आसपास से जब हम घूमे तो ये इसमें जो है ना टॉप बना था 3010 का, एंड नेक्स्ट डे भी हम उस टॉप को नहीं निकाल पाए, उसके अगले दिन भी हम नहीं निकाल पाए। रिजल्ट के दिन यहाँ पर जो है ना हमने 3010 के ऊपर की क्लोजिंग दी, बट नेक्स्ट डे जो है वो गैप डाउन हो गया एंड यहाँ पर हमारे सामने जो क्लोजिंग हुई है वो दो हजार नौ सौ एक रुपए पर क्लोजिंग हुई है। ये बात तो हम एक लेवल को निकाल नहीं पाते, हमने लेवल को निकाला पर नेक्स्ट डे हम दोबारा उसी लेवल के नीचे चले गए, यानी कि ये हमारे लिए 3010 के ऊपर क्लोजिंग मिलना काफी इंपॉर्टेंट है, ये आप बात मान लीजिए। एंड इसके साथ साथ यहाँ पर ना बत्तीस सौ का जो टॉप बना हुआ है ये भी आप ध्यान रखिए कि 3010 एंड बत्तीस सौ के ऊपर जब तक क्लोजिंग नहीं मिल जाती तब तक आपको नेगेटिव सॉरी पॉजिटिव नहीं होना है, ये बात तो यहाँ पर लिख लीजिए। बट 2710 एंड 2620 ये हमारे लिए अब काफी इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि अगर ये गया ना लेवल, ये रेंज अगर चली गई तो फिर मार्केट के अंदर तो छोड़िए, ये स्टॉक यहाँ पर काफी निगेटिव हो जाएगा। एंड देखिए फंडामेंटल बेसिस पर मैं क्या ही बोलूं, मैं ऑलरेडी बहुत कुछ आपको बता चुका हूं, चाहे आप प्राइस टू बुक वैल्यू से बात करिए या कुछ भी। देखिए अर्निंग पर शेयर ना आपका अभी भी डाउटफुल है। आ, यहाँ पर ना 47 का ईपीएस बना था आपका, ये आपका बना था लमसम लमसम 2024 के जब फुल ईयर रिजल्ट थे तो आपका पूरे साल का 47 था, अभी वो 43 हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है। अभी है क्या कि हमारे सामने Q1 प्लस टू के नंबर्स तो आ चुके हैं, तो Q1 के नंबर गायब है और Q4 के, Q3 के, तो ये नंबर्स हमारे सामने गायब है। अगर Q3, Q4, Q1 के नंबर्स अगर हमारे सामने होते तो हम आराम से अर्निंग पर शेयर को कैलकुलेट कर सकते थे।
बट हम बुक वैल्यू से समझ लेते हैं। बुक वैल्यू जो हमें देखने को मिल रही है, जो प्राइस टू बुक वैल्यू है वो भैया 9.09 है। भैया इस इंडस्ट्री में ना काफी हल्के में मिल रहा है ये स्टॉक। अब वो मार्केट कंडीशन जो भी कह दीजिए कि मार्केट चिपका रहा है वगैरह वगैरह, बट ये स्टॉक पहले से ही एक अंडर वैल्यूड आया था। इसने जगह बहुत छोड़ी है, स्पेस बहुत छोड़ा है कमाने के लिए, जो कि सीमेंस, एबीबी इंडिया या बाकी वगैरह वगैरह हुआ, इनके साथ ही यहाँ पर ना टॉप में ही आती है ये company by sales, by profitability. हालाँकि हाँ, क्योंकि सीमेंस जो है वो सबसे बड़ी कंपनी है, उसके बाद एबीबी इंडिया आती है, तो ये सब यहाँ पर ना इन्हीं कैटेगरी में आता है। 1200 करोड़ का जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो कोई छोटी मोटी प्रॉफिटेबिलिटी नहीं है। एबीबी इंडिया 1600 करोड़ के आसपास का प्रॉफिटेबिलिटी है पूरे साल का। तो ये आपके सामने है, कोई भी छोटा नहीं है। एंड इनके प्राइस टू बुक वैल्यू आप देख लीजिए 16, 20.92, आप चल रहे हैं 9.09 पर। तो अब आप सोचिए इनके सामने आप हैं कहाँ पर। अब अगर यहाँ पर ना ये स्टॉक और यहाँ पर हल्का हो जाता है तो समझ लीजिएगा कि कितना प्राइस टू बुक वैल्यू नीचे आ जाएगा। एंड लास्ट तो देखिए यहाँ पर ना सिर्फ यही रहेगा, अगर आपको बाय करना है थोड़ा सा रुक कर करिए, मार्केट का सिनेरियो समझिए। रशिया यूक्रेन का न्यूज आई है, उस न्यूज से होगा तो कुछ नहीं, देखिए मैं आपको रियल बताता हूँ, होना कुछ नहीं है, बट वो मार्केट के ऊपर प्रेशर बना सकता है। अब आज की डेट में ग्लोबल मार्केट के ऊपर देखो कितना ही प्रेशर है, एंड कल की डेट में डाउ रिकवर हो गया निचले लेवल से, आप देखोगे नैस्डैक रिकवर हो गया पूरी तरीके से, ग्रीन में क्लोजिंग हुई है। ग्लोबल मार्केट को इतना इम्पैक्ट है नहीं। रही बात हमारा मार्केट, हमारा मार्केट काफी वीक है, सिंपल सी बात है। एंड उस वीक के चक्कर में ना बाकी स्टॉक्स जो है ना वो भी वीक हो सकते हैं। तो ये बात है, फंडामेंटल बेसिस पर भाई मार्केट ने बहुत सारे स्टॉक सस्ते कर दिए, सस्ते को और सस्ता कर दिया। अब आप क्या ही बात करो। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, बाई अगर करना है सिर्फ और सिर्फ इसे ही ध्यान में रखना है कि अगर जब तक ये बचा है तब तक सब कुछ है। एंड अगर इसके नीचे कामकाज करना स्टार्ट कर दिया ना, ये आपका 2620 के नीचे कामकाज करना स्टार्ट कर दिया, तो आप ये समझिएगा कि यहाँ पर ना गिरावट तो होगी, ठीक है ना, क्योंकि पैटर्न ब्रेक हो रहा है, ठीक है ना। एंड वो पैटर्न अगर ब्रेक होगा तो वो गिरावट होगी कहीं ना कहीं, सिंपल सी बात है। अब 100% ना कुछ भी नहीं होता, ये मार्केट है, ये भी आप, आपको ये भी पता है। तो यहाँ पर क्या कर सकते हैं, स्टॉप लॉस रखिए। जिसको भी शॉर्ट टर्म में यहाँ पर बाई कर रखा है, जिसने भी कर रखा है शॉर्ट टर्म के लिए कि भैया मैं, मैं एक वीक के लिए यहाँ पर रखा हुआ हूँ, या फिर यहाँ पर ना मुझे एक महीने के लिए रखना है या 3 महीने के लिए भी रखना है, ठीक है ना। अगर ये रेंज बच रही है 2620, इससे ज्यादा और कुछ नहीं, एक स्टॉप लॉस लीजिए और बस वो स्टॉप लॉस अगर हिट हो जाए हट जाइए, किनारे हो जाइए। जिसको भी बाई करना है कि नहीं भैया मैं बाई करना चाहता हूँ, भाई अपना भी स्टॉप लॉस लीजिए।
सिंपल सी बात, बस इससे ज्यादा कुछ नहीं। अब देखिए ये जो इन्फो मैं आपको दे रहा हूँ ये पब्लिकली है, ऐसा नहीं है कि कोई मैं बनाकर डेटा लेकर आया हूँ, ये आपके सामने है, साफ साफ दिख रहा है। तो बस यही इंपॉर्टेंट है हाल फिलहाल के लिए। बाकी रही बात नंबर्स की, फंडामेंटल अच्छे, नंबर्स बहुत ठीक ठाक आए, प्रीमियर एनर्जी से तो बहुत अच्छे आए। हम तो प्रीमियर एनर्जीज के नंबर देखकर डर गए थे, बट उससे काफी अच्छे नंबर आए। लेकिन मार्केट का बिहेवियर ये थोड़ा सा खराब है, डामाडोल है। तो बस इतनी सी बात है। सो उम्मीद है काफी कुछ आपको समझ में आया होगा। आप क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए और आप वीडियो देखेंगे। बहुत धन्यवाद दोस्तों।